नमस्कार दोस्तों, वेद Astro चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम जो महत्वपूर्ण बात करेंगे वह इस प्रकार है। दोस्तों, सावन के महीने में किसी भी दिन इस वृक्ष को छूकर आ जाना तत्काल गरीबी मिट जाएगी, तत्काल गरीबी समाप्त हो जाएगी। यदि आप सावन के किसी भी दिन, सावन के महीने में किसी भी दिन इस पेड़ को छूकर आ जाते हैं दोस्तों, भगवान भोलेनाथ की कृपा से ही आपके जीवन की सभी परेशानियों का अंत हो जाएगा और भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी और भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके घर में अन्न धन के भंडार बने रहेंगे और गरीबी तत्काल मिट जाएगी आपके जीवन से। तो दोस्तों, कौन कौन से ऐसे वृक्ष हैं जो कि आपको सावन के किसी भी दिन जरूर छूकर आ जाने हैं, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कुछ ऐसे ही महत्वपूर्ण और प्रभावशाली वृक्षों के बारे में बताने वाले हैं जो कि सावन के महीने में बहुत ही जागृत अवस्था में हो जाते हैं और यदि आप इन्हें छू लेते हैं भगवान भोलेनाथ के स्मरण करते हुए तो आपके जीवन से तत्काल गरीबी समाप्त हो जाती है, हाथों हाथ मनोकामना पूर्ण हो जाती है और भगवान भोलेनाथ की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहती है। तो दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनना कौन कौन से वृक्ष है, जिस प्रकार बताए, जिस समय बताए उसी प्रकार इन वृक्षों को आपको छूकर आना है, तभी आपको इनका लाभ मिल सकता है। तो बहुत ध्यान से सुनना, बहुत फायदेमंद वीडियो है। बिना काटे बिना स्किप किए हुए बीच बीच में से वीडियो नहीं देखना। यदि आप बीच बीच में से काट कर वीडियो देखेंगे तो इस वीडियो का आपको कोई भी लाभ नहीं मिलेगा। तो शुरू से अंत तक वीडियो पूरा देखेंगे तो ही आपको इस वीडियो का लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करें। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त वीडियो को लाइक करें और सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स जय भोलेनाथ अवश्य लिखें, जिससे भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू धर्म में श्रावण के महीने का बड़ा ही महत्व होता है। जी हाँ दोस्तों, इस महीने भगवान शिव की सबसे ज्यादा पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि सावन का महीना भगवान भोलेनाथ को सबसे प्रिय होता है। शिवपुराण के अनुसार शंकर भगवान सावन माह में सोमवार को व्रत करने वाले भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। सावन के महीने का शिव भक्तों को बेहद ही बेसब्री से हमेशा इंतजार रहता है। आपको बता दें, श्रावण का महीना शिव भक्तों के लिए बहुत ही खास इसलिए भी रहता है कि भक्त भगवान शिव को प्रसन्न कर अपनी मनोकामना पूर्ण करा लेते हैं। और आपको यह भी बता दें कि इस बार जो सावन का महीना है बहुत ही शुभ संयोग में है, बहुत ही शुभ संयोग बन चुके हैं।
भगवान शिव के अत्यंत कृपा बरसने वाली है इस बार सावन के महीने में। यदि आप सावन के महीने में इन पेड़ों को छूकर आ जाते हैं तो समस्त मनोकामनाएँ आपकी पूर्ण हो जाएँगी। तो दोस्तों, पेड़ों को कौन कौन से पेड़ कौन कौन से वृक्ष आपको छूकर आने हैं, उन्हें बताने से पहले आपको सावन के महीने में भगवान शिव की किस प्रकार आपको पूजा करनी है, उन्हें बता देते हैं। पूजा विधि आपको बता देते हैं। जी हाँ दोस्तों, सावन व्रत और शिव पूजा की विधि प्रत्येक दिन आप सुबह सूर्योदय से पहले जागे और स्नान आदि कर आपको स्वच्छ वस्त्र धारण करने हैं। पूजा स्थल को स्वच्छ कर आपको विधि स्थापित करनी है और शिवलिंग पर दूध चढ़ाकर महादेव के व्रत का संकल्प लें और सुबह शाम भगवान शिव की प्रतिदिन नित प्रतिदिन आपको पूजा करनी है। पूजा के लिए तिल के तेल का दिया जलाएँ और भगवान शिव को पुष्प अर्पण करें। मंत्रोच्चार करने के बाद भगवान शिव को सुपारी, पंच अमृत, नारियल और बेल की पत्तियाँ चढ़ाएँ। व्रत के दौरान सावन व्रत कथा का पाठ जरूर करें। तो दोस्तों, कहने का मतलब है कि नित्य प्रतिदिन मात्र एक लोटा जल कुछ भी संभव न हो सके तो मात्र एक लोटा जल भगवान शिव को प्रतिदिन सावन के प्रत्येक दिन अर्पित कर देते हैं तो भगवान भोलेनाथ आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर देते हैं। तो दोस्तों, प्रतिदिन भी संभव न हो सके तो सावन के जीतने भी सोमवार पड़े। प्रत्येक सोमवार को एक लोटा जल भगवान शिव को जरूर अर्पित करें। आपकी समस्त मनोकामनाएँ भगवान भोलेनाथ पूर्ण कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, अब बात करें कौन कौन से पेड़ आपको छूकर आने हैं जिससे भगवान शिव की कृपा पर बनी रहे। तत्काल गरीबी आपके जीवन से समाप्त हो सके तो ध्यान से सुनना दोस्तों, इन वृक्षों में जो सबसे पहला वृक्ष आता है वह पीपल का वृक्ष। दोस्तों आपको बता दे, ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों श्रावण के महीने में पीपल के वृक्ष पर वास करते हैं। तो दोस्तों, पीपल के वृक्ष का बहुत ही खास महत्व सावन के महीने में और अधिक बढ़ जाता है। यदि आप सावन के महीने में पीपल के वृक्ष को छूकर आ जाते हैं और सात बार पीपल के वृक्ष की परिक्रमा कर देते हैं और कच्चा दूध उसमें अर्पित कर देते हैं और पीपल के वृक्ष को छूकर अपनी मनोकामना मांग लेते हैं तो दोस्तों हाथों हाथ मनोकामना पूर्ण हो जाती है और तत्काल ही जीवन से गरीबी समाप्त होने लगती है। तो पीपल के वृक्षों भी सावन की महीने में किसी भी दिन जरूर छूकर आए। संभव हो सके तो प्रतिदिन छूकर आए, आपको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। चमत्कार देखेंगे आप अपने जीवन में। दोस्तों, दूसरा जो पेड़ आता है वह है बेल का पेड़, जो बेल वृक्ष होता है। बहुत ही प्रभावशाली वृक्ष, भगवान शिव को सबसे बेहद प्रिय वृक्ष का वृक्ष माता पार्वती की पसीने से उत्पन्न बेल का पेड़ आपको बहुत ही लाभ पहुंचा सकता है।
सावन के महीने में क्या करें, आप संभव हो सके तो प्रतिदिन नहीं तो किसी भी दिन, अगर किसी भी दिन समय ना हो तो दोस्तों सावन का जो भी सोमवार पड़े उस दिन तो ये उपाय जरूर करें। आपको बेल का वृक्ष जरूर छूकर आना है। किस प्रकार सर्वप्रथम आपको बेल के वृक्ष को प्रणाम करना है और जो मनोकामना लेकर आए हैं इस हमारी मनोकामना पूर्ण ऐसी प्रार्थना करनी है और घी का दीपक के वृक्ष की जड़ के पास जला देना है और सात बार परिक्रमा इस तरह करनी है कि वो बेल के पेड़ के साथ जो आपने दीपक रखा है उसके साथ और बेल के पेड़ के साथ सात बार परिक्रमा हो जाए और बेल के पेड़ को छूकर अपनी मनोकामना कह दे घर लौट आए दोस्तों हाथों हाथ मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। भगवान शिव मनोकामना आपकी पूर्ण कर देंगे। भगवान शिव माता पार्वती की कृपा आपके ऊपर सदैव बरसेगी और जीवन से तत्काल गरीबी आपकी समाप्त हो जाएगी। बहुत ही प्रभावशाली उपाय है। बेल के पेड़ को आप जरूर कराएं, लाभ मिलेगा। और दोस्तों इसमें जो अगला पेड़ आता है वह शमी का पेड़, जो शमी वृक्ष होता है वह भी सावन मास में बहुत ही प्रभावशाली हो जाता है। यदि आप शमी के वृक्ष को भी छूकर आ जाते हैं श्रावण महीने में किसी भी दिन या फिर सावन के सोमवार के दिन तो दोस्तों हाथों हाथ मनोकामना आपकी पूर्ण हो जाती है। जीवन से तत्काल गरीबी समाप्त हो जाएगी। तो दोस्तों शमी का वृक्ष भी आप जरूर छूकर आए और इसमें जो अगला पेड़ है दोस्तों धतूरे का जो पेड़ होता है, धतूरे के पेड़ को यदि आप छूकर आ जाते हैं और धतूरा का आप फूल और धतूरे का फल भगवान शिव को अर्पित कर देते हैं, आपकी जीवन से तत्काल गरीबी समाप्त हो जाएगी और ऐसे योग बनेंगे कि आपको कभी भी गरीबी का सामना नहीं करना पड़ेगा। ऐसा दुर्लभ योग है। इस बार सावन के इन पवित्र दिनों में लाभ मिलेगा। धतूरे के पेड़ों को भी जरूर छुकर आए चमत्कार देखिए। फिर आप अपने जीवन में दोस्तों इसमें जो अगला जो पेड़ आता है दोस्तों वह पेड़ आता है केले का पेड़। जी हाँ दोस्तों, यदि आप केले के वृक्ष को तो केले का पेड़ होता है, इसे इसमें कच्चा दूध अर्पित कर कर इसे छूकर घर लौट आते हैं तो दोस्तों को गरीबी आपके जीवन से तत्काल समाप्त होने लगती है। तो केले के पेड़ को भी जरूर छूकर आए आप। और दोस्तों जाते जाते एक पेड़ के बारे में और बता देते हैं जो कि भगवान शिव को बहुत प्रिय है। आंकड़े के जो फूल होते हैं उस पेड़ को आंकड़े का जो पेड़ होता है उसे भी आप छूकर आए और संभव हो सके तो आंकड़े के फूल भगवान शिव को अर्पित जरूर करें, क्योंकि आंकड़े के फूल भगवान शिव को अत्यंत प्रिय होते हैं।
इसलिए आप आंकड़े के फूल भगवान शिव को अर्पित करें और आंकड़े का जो पेड़ है उसे छूकर अपनी मनोकामना कह दें तो हाथ हाथ मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। तत्काल गरीबी जीवन से आपके समाप्त हो जाएगी। धन प्राप्ति के योग बनेंगे। आजीवन कभी भी आपको गरीबी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ ऐसे पेड़ बताए जो कि आपको सावन के महीने में किसी भी दिन जरूर छूकर आए। संभव हो सके तो सोमवार जो भी पड़े उस दिन जरूर छुले। किसी भी दिन समय ना मिले तो सोमवार के दिन तो जरूर छुले, हाथों हाथ मनोकामना पूर्ण होगी। भगवान शिव की कृपा आप पर सदैव बरसेगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा शेयर करें, चैनल।